Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो आपका UP POLICE CONSTABLE का exam होने वाला है 18 फरवरी 2024 को, उसी के UP GK के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। इस टॉपिक से UP POLICE CONSTABLE के exam में 6 से 7 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, UP POLICE CONSTABLE की exam डेट घोषित कर दी गई है। 18 फरवरी 2024 को exam आयोजित किया जाएगा। आप लोगों के पास गिने चुने दिन बचे हुए हैं। दिसंबर खत्म होने वाला है और जनवरी लगने वाली है। तो कहने का मतलब है आप लोगों के पास कुल 46 से 47 दिन शेष बचे हुए हैं। तो जो भी मैं आपको वीडियोस वगैरह प्रोवाइड करा रहा हूँ तो उन वीडियो को वॉच कीजिएगा आप लोग। तो इस वाले वीडियो में मैं आप लोगों के लिए UP GK के काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। इस टॉपिक से UP POLICE CONSTABLE के exam में 1 से 6 क्वेश्चन टच जरूर करेंगे। तो वीडियो को पूरा वॉच करना है। सभी क्वेश्चन न्यू पैटर्न पर आधारित हैं, बिल्कुल जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। ठीक है, अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पर क्लिक कीजिए और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको PDF मिल जाएगी। ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सभी बच्चे वीडियो को लाइक करेंगे और सेशन को एक बार शेयर कर देंगे। तो उनको थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। अगर पेपर में पूछा जाए उत्तर प्रदेश की स्थापना, उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई थी, आपको ध्यान में रखना है कि उत्तर प्रदेश की स्थापना वर्ष 1950 में हुई थी। इसके पूर्व उत्तर प्रदेश एवं उत्तराखंड को संयुक्त प्रांत कहा जाता है। इसके पूर्व उत्तर प्रदेश एवं उत्तराखंड को संयुक्त प्रांत कहा जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। उत्तर प्रदेश लगभग 24 से 31 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 77 से 84 डिग्री पूर्वी देशांतर के मध्य फैला हुआ है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। उत्तर प्रदेश लगभग 24 से 31 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 77 से 84 डिग्री पूर्वी देशांतर के मध्य फैला हुआ है। वीडियो को लाइक कर दे सभी बच्चे। उत्तर प्रदेश के पूर्व में बिहार और झारखंड दक्षिण में, मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ पश्चिम में, राजस्थान, दिल्ली और हरियाणा और उत्तर में हिमालय सॉरी हिमाचल प्रदेश व उत्तराखंड स्थित है तथा इसकी उत्तरी सीमा नेपाल से भी जुड़ी हुई है, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य है। अगर पेपर में पूछा जाए कि जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश सॉरी उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में भारत के लगभग 16% लोग निवास करते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ की कुल आबादी की अगर हम बात करें तो यहाँ की कुल आबादी है एक अरब निन्यानवे करोड़ पचानवे लाख इक्यासी हज़ार चार सौ सतहत्तर है, जिसमें जिसमें एक करोड़ पैंतालीस लाख छियानवे हज़ार चार सौ पंद्रह पुरुष तथा नौ करोड़ उनचास लाख पचासी हज़ार बासठ महिलाएँ हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। 2001 से 2011 के बीच जनसंख्या वृद्धि दर बीस दशमलव नौ प्रतिशत रही तथा जीरो से छः वर्ष के बच्चों के बीच का लिंगानुपात आठ सौ निन्यानवे रहा। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या घनत्व 828 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रही। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर की अगर हम बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर उनहत्तर दशमलव बहत्तर प्रतिशत है, जिसमें पुरुष साक्षरता उन्यासी दशमलव चौबीस प्रतिशत तथा महिला साक्षरता दर कितनी है, उनसठ दशमलव छब्बीस प्रतिशत है। तो ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश में विधानसभा की जो कुल सीटें हैं ना, उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की कुल संख्या 404 है। इनमें 403 सीटों पर चुनाव होता है तथा एक सीट आरक्षित रहती है। तो अगर पेपर में पूछा जाए उत्तर प्रदेश में विधानसभा विधानसभा सीटों की कुल संख्या कितनी है, 404, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कुल 75 जिले हैं तथा इनमें लोकसभा सीटों की कुल संख्या 80 तथा राज्यसभा सीटों की संख्या जो है वो 31 है। ये भी आपको ध्यान रखना है। तो उत्तर प्रदेश में कुल कितने जिले हैं, 75 जिले हैं। सीटों की संख्या और जिले, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषा हिंदी तथा उर्दू है तथा यहाँ का राष्ट्रीय पशु बारहसिंगा तथा पक्षी सारस क्रेन है। यहाँ का राष्ट्रीय वृक्ष अशोक तथा पुष्प पलाश है। तो उत्तर प्रदेश का राजकीय, उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषा कौन सी है? हिंदी तथा उर्दू। हिंदी तथा उर्दू राजकीय भाषा है। और यहाँ का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बारहसिंगा। और पक्षी कौन है? सारस क्रेन। यहाँ का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? अशोक तथा पुष्प कौन सा है? पलाश। ये सारे फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां कौन कौन सी हैं? गंगा, जमुना, गोमती, रामगंगा, घाघरा, बेतवा आदि। दूसरी बात, यहाँ की शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तो यहाँ का शास्त्रीय नृत्य है कथक। कथक नृत्य को दो प्रमुख स्थान जयपुर और लखनऊ में है। कथक नृत्य के दो प्रमुख स्थान कौन कौन से हैं? जयपुर और लखनऊ। उत्तर प्रदेश की जन, उत्तर प्रदेश की लगभग छाछठ प्रतिशत जनसंख्या का मुख्य व्यवसाय कौन सा है? कृषि। गन्ना यहाँ की प्रमुख नकदी फसल है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उत्तर प्रदेश के कानपुर तथा आगरा के प्रमुख चमड़े का उद्योग केंद्र है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चमड़े के उद्योग केंद्र कौन कौन से हैं? कानपुर तथा आगरा। उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर को उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। तो उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? कानपुर शहर को, ये भी आपको ध्यान रखना है।
फिरोजाबाद चूड़ियों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा शहर चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है? फिरोजाबाद। अर्थव्यवस्था के हिसाब से भारत में उत्तर प्रदेश महाराष्ट्र के बाद दूसरे स्थान पर है, यह भी फैक्ट आपको ध्यान रखना है। राष्ट्रीय राजमार्ग N S seven Varanasi Uttar Pradesh से कन्याकुमारी तक जाता है। और भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन सा है, यह भी आपको ध्यान रखना है, गोरखपुर उत्तर प्रदेश। भारत का सबसे बड़ा जो रेलवे स्टेशन है ना, वो है गोरखपुर, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत कब हुई थी? 10 मई अठारह सौ सत्तावन मेरठ से हुई थी। कहां से हुई थी? मेरठ से। और कब हुई थी? 10 मई अठारह सौ सत्तावन। उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? गोविंद बल्लभ पंत, यह भी आपको ध्यान रखना है। राज्यपाल कौन है उत्तर प्रदेश की पहली? श्रीमती सरोजिनी नायडू, संयुक्त प्रांत के समय की बात है ये। उत्तर प्रदेश के नामांतरण के बाद होरमसजी पेरोसा मोदी। प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है? सुचेता कृपलानी तथा विधानसभा अध्यक्ष कौन है? राज ऋषि पुरुषोत्तम दास टंडन। और प्रथम लोकायुक्त कौन? न्यायमूर्ति राधेश्याम गुप्ता। तो ये सारे चीजें जो है आपको याद रख लेनी है, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ से आपके स्टार्ट हो जाते हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या किस नदी के किनारे बसा है? उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगर जो है ना, ये सरयू नदी के किनारे बसा है। किसके किनारे? सरयू नदी के किनारे। उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो देखिए उत्तर प्रदेश को पूर्व में यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से जाना जाता था? यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से। उत्तर प्रदेश में योजना आयोग का गठन कब किया गया? तो उत्तर प्रदेश में योजना आयोग का गठन किया गया था 1971 ईस्वी में। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, नए पैटर्न पर आधारित हैं, जो कि आपकी परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। मैंने वही क्वेश्चन सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, एक बार आप लोग देख लीजिए, ठीक है। PDF आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर मिल जाएगी। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जल्दी से जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पर क्लिक कीजिए और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए आप लोग। क्वेश्चंस क्या है? उत्तर प्रदेश में किस स्थान का दशहरी आम विश्व प्रसिद्ध है? उत्तर प्रदेश में किस स्थान का दशहरी आम विश्व प्रसिद्ध है? मलिहाबाद लखनऊ का आम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किस परियोजना में उत्तर प्रदेश, बिहार व नेपाल सम्मिलित हैं? देख गंडक परियोजना में उत्तर प्रदेश, बिहार व नेपाल सम्मिलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है तराई क्षेत्र। कौन सा? तराई क्षेत्र।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करते हैं। कौन करते हैं? राज्यपाल। दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? तो दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र उत्तर प्रदेश बरेली में है। कहाँ पर है? बरेली में। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा। यूरेनियम उत्तर भारत के किस जिले में पाया जाता है? तो यूरेनियम उत्तर भारत के ललितपुर जिले में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, चौधरी चरण सिंह स्टेडियम उत्तर प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? तो चौधरी चरण सिंह स्टेडियम मुजफ्फरनगर जिले में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन क्या है? किस फसल का भारत में उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है? किस फसल का, किस फसल का भारत में उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है? जौ का। उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में किस शासक का स्तंभ लेख स्थित है? तो उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर में अशोक का लेख स्थित है, स्तंभ लेख स्थित है। अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहां पाए, कहां पर है? अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश के सारनाथ में है। कहां पर है? सारनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी। मथुरा किस महाजनपद की राजधानी थी? तो देखिए मथुरा जो है ना सूरसेन महाजनपद की राजधानी थी। विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के आगरा में स्थित है। कहां पर स्थित है? आगरा में। उत्तर प्रदेश में भातखंडे संगीत संस्थान विश्वविद्यालय किस वर्ष बना? उत्तर प्रदेश में भातखंडे संगीत संस्थान विश्वविद्यालय वर्ष 2001 में बना। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार का क्या नाम है? तो उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार का नाम है लाख वासी पक्षी विहार। उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम किस नगर में हुआ था? तो उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम मेरठ से हुआ था। कहां से हुआ था? मेरठ से। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी में स्थित है। उत्तर प्रदेश में बहने वाली कौन सी नदी प्राणदायिनी, मुक्तदायिनी तथा पवित्र नदी के नाम से जानी जाती है? तो उत्तर प्रदेश में गंगा नदी प्राणदायिनी, मुक्तदायिनी तथा पवित्र नदी के नाम से जानी जाती है। तो गंगा नदी आपका सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस वन्यजीव विहार की स्थापना की गई? तो उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार की स्थापना की गई। उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत कौन सा होगा? उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है विरहा। कौन सा है? विरहा। तो अगर आप लोग को ये सेशन पसंद आया हो तो सेशन को एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दूसरी बात, अगर आपको इसका PDF चाहिए तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, जल्दी से जाइए और व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक पर क्लिक कीजिए और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।